मध्य प्रदेश के स्कूल सिख्षा राज्य मंत्री इंदर सिंग परमार ने कहा कि मध्य प्रदेश में फिलहाल कोई नए ड्रेस कोड लागू नहीं किया जाएगा स्कूल सिक्षा राज्यमंत्री इंदर सिंग परमार ने मध्य प्रदेश के स्कूलों में समानता एकता और अनुशास्थन बनाई रखने के लिए स्कूलों में हिजाब पर प्रतिवन लगाते हुए ड्रेस कोड को लागू करने की बात कही थी लेकिन अब मंत्री जी का कहना है कि मेरे बयान को पूरे देश में गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया वहीं इसका खंडन करते हुए स्कूल सिक्षा मंत्री ने आज अपना नया बयान जारी करते हुए कहा कि कुछ लोग मेरे बयान का गलत मतलब निकालते हुए उसने गलत तरीके से रास्ट्य इस्तर पर प्रदर्शित कर रहे हैं ऐसे में मंत्री पर्मार ने अपने ही दियोए बयान को खुद ही गलत साबित कर दिया है मेरे द्वारा इसकोलों में गंडवेन इसकोल लेकर के बयान जारी किया रहा था मेरा बयान इस्कुलों में समानता अनुसासन और इस्कुल की पेचान के संदर्व में था और इसलिए इनिभार्व कोड लागू करने का विशे मैंने बोला था परन्तु कुछ लोगों ने उसका गलत अर्थ निकाल करके गलत संदर्व में पूरे देश के सामने विश्चे रखा है मैं उसका खंडन करता हूं फिलाल हम नया इनिभार्व कोड लागू नहीं करेंगे ना उस पर हमरा कोई काम हो रहा है परमपरा का दुरूप से जैसी व्यवस्ता चल रही है जैसी व्यवस्ता ही इसकुलों में घंडवेश को लेकर रही